प्रदेश के सहरी विकास मंत्री मदन कोशिक अल्दुवानी से दहरा धुन जाते हुए कुस देर के लिए कासीपूर में रुखे ते जहां उन्होंने देश के पेट्रोल्यों मंत्री धर्मेंद्र परदान के द्वारा की गई वीडियो कॉनफ्रेसिंग में प्रतिभाग किया कि हमारा जो एक्ट है वो उत्तर परदेश से गवर्ण हो रहा है और सामानेता पिछले दिनों एक्ट में डिप्टी मेर के पद को लेकर कुछ ऐसी इस्तिती बनी कि उन्होंने उसको अपने एक्ट से बाहर किया तो हमने भी उसे एक्ट का डोट किया है तो इस कारण से कहीं अधिकार में कुम्ब को लेकर वीडियो कॉन्फेंसिंग के माध्यम से बैठ एकती मुझे फिजिकली जाना था लेकिन संभवते मुझे लगता था लेट हो जाएंगे तो तब चार बजे में नहीं से जुड़ने का किया तो उसमें कुम्ब को लेकर कुछ विवस्थाओं के पूरा कर लिया जाए अधिकारी उन्हें सास्वसंदिया क्यों करें तो कासिपूर के लिए देखें हम लोग आप देखेंगे लगातार निरंतर कासिपूर के विकास के लिए जो योजना है वह ऐसी नहीं है कि कम है यह सही है कि जब इस परकार का डवलपमेंट होता है तो लिकिन आप कुछ समय के बाद देखेंगे जब यह फलाई ओवर और यह सब कुछ बन जाएंगे तो तब आपको भी लगेगा कि यहां अच्छा है और बाकी नगर निगम के माध्यम से और डवलमेंट ऑथर्टी मिलकर यहां काफी कुछ और भी विकास के कामों का उनका बा पूर देखेंगे जिसमें कहीं सहरों का काम अभी चल रहा है जिसमें उसमें माश्टर प्लान के बाद जोनल तक हम पहुंच गये हैं कुछ में अभी हम और आगे पहुचे चुकि बड़ा काम होता है इसमें इतना लगता है कि पहरे माश्टर प्लान पेर सुनवाई काफी समेश में लग जाता है लेकिन हमने एक प्लैंड वे में इस काम को किया है और पूरे राज्य का किया है अब इसमें बैटकर मिटिंग करके माने मुख्यमंतरी जी ने भी कुछ घोस्ना है कि है उस भामना के अनुसार हम लो काम करें दिया उन्होंने के मैदानी और मैं लिया क्मर्सकाइय भाग कर रहा है तो या जो हत्ता बारा में जानकारी के लिए परसंटेमAR के लिए कुछ नहीं अब जमाओ एक रूद कराइगा यगिमार को तो पैसा उबी जानकारी लेकर और और कौन सा डिपार्टमेंट इसे करा है चुकि यह सेम घोषना में है तो घोषना सेल से यहां से भी होना होगा तम मैं इसको आगे बढ़ा हूँगा यह पहले भी संग्यान में आया था कि यहां के बोर्ड में ऐसा प्रस्ता हो काफी दिनों पहले किया कि वह दो परसंट लेगे सामानेता प्रदेश में जब हमने पूरी सेलरी स्टेट फैनेंस से हम लोग देने सुरू किये थे तब इस परकार की वेवस्ता को समाप्त कर दिया यह बात आये थी कि चुकि बोड का प्रस्ताओं है और बोड के प्रस्ताओं के अधार पर यह ले रहे हैं तो और यह पुरानी अधार पर चल रहा है इसलिए बोड के प्रस्ताओं के अधार पर लिया जाता रहना चाहिए ऐसा इन्होंने लिखके दिया था पूरा पैदल हो चुका है तीन साल हो गया लेकिन फिर भी इस पर एक बड़ी बैठक बुलाई थी सारे अधिकारियों को बुलाया था इस से और भारत सरकार में जो मंत्रियों उनसे भी बात्चीत हुई थी यहां की सारी कुछ रुदरपूर की समस्या हैं कुछ यहां की हैं तो यह समस्याओं को लेकर और मुझे अभी जानकारी नहीं ली कि कल की मिटिंग में क्योंकि मैं इधर दोरे पर हूं क्या रहा होगा लेकिन यह गंभिरता के साथ हम इसको ले हैं चोकि यह काफी पुरानी समस्या है जल्दी से जल्दी इसका समाधान हो जाएं